नमस्कार, कॉफ़ी विद hisar today में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं अर्चना त्रिपाठी। दोस्तों, जब भी हम बात करते हैं चुनाव की तो सबसे पहला सवाल यही आता है कि क्या आपकी जेब में पैसे हैं, और अगर जेब में पैसे नहीं हैं तो क्या आपकी पहुंच है कि आप टिकट ला सकते हैं? वो भी नहीं है तो क्या आपके पास परिवार में ऐसा कोई सदस्य है जिसका पॉलिटिकल बैकग्राउंड है? अगर वो भी नहीं है तो इसका मतलब है कि आपको टिकट नहीं मिल सकती। इन्हीं सब महत्वपूर्ण और ऐसे मुद्दों को लेकर इस बार हिसार की लोकसभा चुनावी जो सीट है, हिसार की जो सबसे हॉट सीट मानी जाती है, इस बार इधर से निर्दलीय तौर पर अपनी उम्मीदवारी के साथ उतर रहे हैं गोदारा साहब। सर, हम आपसे जानना चाहेंगे, सबसे पहले आपका hisar today में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद आपका।
विकास गोदारा जी, ये बताइए कि जब हम बात करते हैं चुनाव की, ये जो मैंने जैसा आपको बताया कि जो परिवारवाद होना चाहिए या जिसका फैमिली बैकग्राउंड है कि नहीं, पैसे हैं कि नहीं, वही चुनाव लड़ सकता है। क्या आज की जो स्थिति है, हम बात करें तो ऐसी हो गई है क्या कि एक आम व्यक्ति के पहुंच से बाहर हो गया ये चुनाव?
बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने जब संविधान बनाया था, उस संविधान के अंदर उन्होंने कुछ चीज़ें निर्धारित की थी, कुछ पैमाना निर्धारित किया था कि आपको चुनाव लड़ने के लिए ये ये अधिकार आपके हैं और ये शर्तें हैं। वो शर्तें जो पूरी करता है वो चुनाव लड़ सकता है, और वो सभी शर्तें मैं हिंदुस्तान का नागरिक होने के नाते पूरी करता हूँ। मैं तो इतना जानता हूँ कि वो शर्तें जब संविधान के अंदर जो शर्त है उसको मैं पूरी कर रहा हूँ और मैं हिसार लोकसभा क्षेत्र का प्रत्याशी के रूप में जनता के बीच में हूँ।
लेकिन आज की जब हम पॉलिटिकल सिनेरियो देखते हैं, स्थिति क्या है, आम व्यक्ति लड़ सकता है क्या?
यही कारण है कि मेरे को समाज सेवा के बाद में 10 साल का तजर्बा, 10 साल का अनुभव हिसार में विभिन्न संगठनों के साथ जुड़ा हुआ, और जिनको राजनेता तौर पे जब हम लोग सिर्फ चर्चा कर सकते थे और देखते थे, सोचते थे, मन में एक टीस थी, किसी के मुख्यमंत्री बनने की है, किसी के एमपी बनने की है, किसी के एमएलए बनने की है। हमारे अंदर एक टीस थी कि एक स्वच्छ राजनीति का आगाज क्यों नहीं हो सकता। एक वंशवाद से हट करके, परिवारवाद से हट करके, एक विरासत में राजनीति से हट करके एक आम आदमी चुनाव क्यों नहीं लड़ सकता, एक आम आदमी राजनीति में क्यों नहीं आ सकता। उस टीस थी, परंतु उसको लेकर के साथियों में अक्सर मैं चर्चा भी करता था, साथियों से बातचीत भी करता था और बड़े-बड़े राजनेताओं से मेरे संपर्क भी रहे हैं। ऐसी बात नहीं है कि मैं आज राजनीति में नया खिलाड़ी हूँ, क्योंकि पर्दे के पीछे बहुत सी भूमिकाएं हमने निभाई है, ये पूरा शहर जानता है। तो उसको सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए फिर साथियों ने ये कहा, जी फिर अगर इतनी बात है तो आप चुनाव लड़े, हम आपके साथ हैं, क्योंकि हमने आपके नेतृत्व में, आपके मार्गदर्शन में बहुत से काम अन्य राजनेताओं के लिए किए हैं, तो क्यों ना फिर हम अपने संगठन के लिए काम करें, हम हमारी पहचान खुद बनाएं। तो उसी तौर तरीके से आज के समय में जो आपका सवाल था, शायद आपका सवाल ये था कि आज के समय में चुनाव इतना महंगा हो गया है, वो चुनाव महंगा नहीं हुआ, वो कुछ लोगों के द्वारा लोगों की मानसिकता के ऊपर प्रभाव डालने के लिए, उनको मानसिक रूप से गुलाम करने के लिए उन लोगों ने क्या किया कि एक गैंग इकट्ठी हो गई और उन्होंने ये देखा कि आम आदमी इस चीज़ में ना आ पाए और उन्होंने अपने जो ना प्रोपगंडा, नाटक, कुछ ऐसी चीज़ें मतलब अपने आप को प्रमोट करना शुरू किया, झूठी हमदर्दियाँ लेनी, ये सब चीज़ों से लेकर के उन्होंने देखा कि मतलब एक चुनावी बरसाती मेंढक की तरह चुनाव के दिनों में आए और उसके बाद में उन्होंने उन सभी तमाम सुविधाओं का सुख सुविधा भोगा, उसके बाद तू कौन खाम खा, उसके बाद उन्होंने जनता को कभी पूछा नहीं। तो वो तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए इतना महंगा चुनाव बना दिया, क्योंकि उनके पास तो पैसे हैं। उनको पता है कि लोगों को, आम आदमी को हम तभी दूर कर सकते हैं जब आम आदमी के पास पैसा नहीं होगा, चुनाव को इतना महंगा कर दो। बाबा साहब ने जब संविधान का निर्माण किया था तो तब तो उन्होंने शर्तें रखी थी, चार शर्तें होनी चाहिए, उस चार शर्तों के ऊपर जो पैमाना खरा उतरता है वो चुनाव लड़ सकता है। परंतु आज चुनाव लड़ने की बात दूर है, आज तो चुनाव के बारे में कोई आम आदमी सोच भी नहीं सकता, वोट भी डालने की उसकी हिम्मत नहीं है। तो वो उसी मिशन को लेकर के हम इस जो हमारी टीम ने, हमारे संगठनों ने, तमाम बुद्धिजीवी लोगों ने ये फैसला लिया कि हम जो है चुनाव का सरलीकरण का उदाहरण देते हुए, एक विशेष मुहिम का उदाहरण लेकर के, चाहे उसके लिए हमें कहीं तक भी जाना पड़े, चाहे कल को हम लोग सांसद बन करके प्राइवेट बिल लेकर के आना पड़े, चाहे उसके लिए हमें सुप्रीम कोर्ट भी जाना पड़े, चुनाव का एक सरलीकरण उसका हम लोगों को करना ज़रूरी है। क्योंकि बाबा साहब ने चार पांच जो शर्तें वो रख दी, परंतु उसके बाद में कहीं संविधान में यह नहीं लिखा था कि आपको शराब बेच देनी है, आपको पैसा लगाना है, वो चीज़ें कहीं भी नहीं लिखी। परंतु कुछ गैंग विशेष चीज़ों पे आई और उन्होंने ऐसा षड्यंत्र रच करके इस चुनाव को इतना महंगा कर दिया कि आम आदमी सोच नहीं सकता।
आज जब आप इस हिसार लोकसभा सीट से उतर रहे हैं निर्दलीय तौर पे, मुख्य तौर पे कौन-कौन से मुद्दे रहेंगे जो आप लेकर इस बार उतरने वाले हैं, जनता के सामने जा रहे हैं?
देखिए, मुद्दों की जहाँ तक बात आती है कि मुद्दों के साथ में एक विजन होना चाहिए और विजन केवल विजनरी आदमी ले सकता है, उसकी टीम के पास विजन होना चाहिए। मैंने आज से दस वर्ष पहले एक विजन लिया था कि हमने घर घर में गोबर जो वेस्ट पड़ा है उस गोबर से गैस पैदा करके और किसानों को लाभ दे सकते हैं। किसानों को जो खेती में प्रयुक्त होने वाली खाद है वो घर पे तैयार कर सकता है। जैविक खेती को कैसे बढ़ावा देना चाहिए, ये छोटी छोटी चीज़ें हमने प्रैक्टिकल रूप से की, जिसके लिए सरकार के पास में इतने तंत्र ना होने के बावजूद भी हमने उस काम को उतने तक पहुंचाया कि सरकार ने भी उस चीज़ को माना कि जी आपने ऐसा काम किया। तो अगर हमारे पास विजन है, आज के समय में देखिए, मैं कोई रोड बनना, रोड तो निश्चित रूप से है कि आज डेवलपमेंट, रोड बनना कोई डेवलपमेंट नहीं है, रेलवे लाइन आना कोई डेवलपमेंट नहीं है, परंतु वो रेलवे लाइन कितनी तेज़ गति से आएगी, आने जाने के दोनों ट्रैक उस पर होंगे और कितनी जगह और किस स्पीड से आएगी और वो रेलवे कहाँ जाएगी, हमारा व्यापार कैसे बढ़ेगा, वो सभी चीज़ें, तमाम चीज़ें जब जनता के बीच में जाती है, विजन जगाना ज़रूरी है। लोगों को मानसिक रूप से ये चीज़ एहसास कराना ज़रूरी है कि जो आपका प्रतिनिधि बनेगा, जो आपका प्रत्याशी है, उसके पास एक विजन है। वो विजनरी आदमी ही विजन को देख सकता है।
hisar today, बदलते रहे समय के साथ। hisar today चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और पाएं हिसार की ताज़ा तरीन खबरें।